Shraddha intermediate college Kachnar Rajatalab Varanasi. कक्षा ग्यारह, विषय अधिकोषण तत्व। आज हमारा टॉपिक रहेगा मुद्रा के कार्य। प्रारंभ में मुद्रा के कार्य अत्यंत सीमित थे। प्रोफेसर चार्टलर चर्टलर के अनुसार किसी आर्थिक प्रणाली में मुद्रा का केवल मौलिक कार्य है माल तथा सेवाओं के लेन देन को सरल बनाना, किंतु ज्यों-ज्यों सभ्यता का विकास एवं अर्थतंत्र जटिल बनता गया, मुद्रा के कार्यों में वृद्धि होती गई। सुविधा की दृष्टि से हम मुद्रा के कार्यों को निम्नलिखित भाग में बांट सकते हैं। आइए देखते हैं क्या है मुद्रा के कार्य। पहला है प्रमुख कार्य, सहायक कार्य, आकस्मिक कार्य, विविध कार्य। प्रमुख कार्य में दो आते हैं, विनिमय का माध्यम, मूल्य का मापक। सहायक कार्य में आते हैं स्थगित भुगतानों का आधार, मूल्य संचय का आधार। थर्ड है मूल्य स्थानांतरण की का साधन, मूल्य स्थानांतरण का साधन। और नेक्स्ट हमारा है आकस्मिक कार्य में आता है सामाजिक आय का वितरण, साख व्यवस्था का आधार, पूंजी की तरलता एवं उत्पादकता। और विविध कार्य में आता है शोधन क्षमता का सूचक, निर्णय के वाहक का कार्य। तो आइए देखते हैं हम लोग इन सब का मीन्स क्या होता है। पहला है प्राथमिक या प्रमुख कार्य। मुद्रा के मुख्य व प्राथमिक कार्य वे कार्य हैं जिस मुद्रा, जिसे मुद्रा प्रत्येक प्रकार की अर्थव्यवस्था में अनिवार्य रूप से संपन्न करती है। ये दो प्रकार के होते हैं। विनिमय का माध्यम। मुद्रा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य विनिमय को सरल एवं सुविधापूर्ण बनाना है। जितने भी सौदे किए जाते हैं उनके भुगतान में मुद्रा ही ली या दी जाती है। सभी वस्तु का क्रय विक्रय मुद्रा के माध्यम से ही संपन्न किया जाता है। मूल्य का मापक। मुद्रा का दूसरा महत्वपूर्ण कार्य वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य मापन है। जिस प्रकार भौतिक वस्तुओं का माप तौल अथवा लंबाई चौड़ाई आदि ग्राम लीटर मीटर में मापे जाते हैं, इसी प्रकार सभी वस्तुओं और सेवाओं का मापन मुद्रा के मापदंड द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट आता है मुद्रा के सहायक या गौण कार्य। मुद्रा के सहायक कार्य वे होते हैं जो प्राथमिक कार्य को संपन्न करने में सहायता देते हैं। पहला है स्थगित भुगतानों का आधार। केवल मुद्रा ही एक ऐसी वस्तु है जिसके रूप में भविष्य में होने वाले इस प्रकार के भुगतानों का हिसाब इस प्रकार रखा जा सकता है कि ऋणी तथा ऋणदाता दोनों को हानि न हो। नेक्स्ट आता है मूल्य संचय का आधार।
वस्तु विनिमय प्रणाली में भविष्य के लिए बचत करना असंभव था, क्योंकि वस्तुओं को दीर्घकाल में संचय करके नहीं रखा जा सकता, किंतु मुद्रा के प्रचलन में मूल्य संचय का कार्य अत्यंत सरल एवं सुविधापूर्ण हो गया है। नेक्स्ट है मूल्य स्थानांतरण का साधन। आधुनिक समय में विनिमय का क्षेत्र बहुत व्यापक हो गया है। सर्वग्राह्यता का क्षेत्र बहुत व्यापक एवं वहनीयता के कारण मुद्रा के द्वारा चल तथा अचल सभी प्रकार की संपत्ति का सरलता से स्थानांतरण हो सकता है। आकस्मिक कार्य। प्रोफेसर केल ने मुद्रा के आकस्मिक कार्यों का उल्लेख किया है। मुद्रा के आकस्मिक कार्यों से आशय उन कार्यों से है जिन्हें मुद्रा कुछ विशेष परिस्थितियों में संपन्न करती है। पहला है सामाजिक आय का वितरण। किसी देश में जितना उत्पादन होता है, उसमें भूमि, श्रम, पूंजी तथा साहस का उपयोग सहयोग होता है तथा वर्ग को उसके सहयोग के उचित मूल्य मिलना चाहिए। मुद्रा में न केवल राष्ट्रीय आय अनुमान लगाया जाता है, बल्कि प्रत्येक वर्ग को उसके योगदान के अनुपात में योगदान मुद्रा में ही दिया जाता है। नेक्स्ट है साख का आधार। बैंकों तथा अन्य वित्त सहायता संस्थाओं का व्यवसाय साख के आधार पर ही चलता है तथा साख का सृजन बैंकों को जमा राशि के आधार पर किया जाता है, जो मुद्रा के रूप में होती है। जमा राशि के कारण ही बैंक ग्राहकों को, ग्राहकों का बैंक में विश्वास रहता है। समाज के प्रत्येक व्यक्ति एवं संस्था की साख मुद्रा में ही मापी जाती है। नेक्स्ट है पूंजी की तरलता एवं उत्पादकता। पूंजी कई प्रकार की होती है, उनमें मुद्रा का उत्पादन तरलतम रूप है। मुद्रा में सर्वाधिक तरलता एवं गतिशीलता होती है। किसी भी समय बेचकर मुद्रा के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है और उसे कम उत्पादक स्थान से निकाल कर अधिक उत्पादक स्थान पर लगाया जा सकता है। इस प्रकार से मुद्रा के प्रयोग से पूंजी की तरलता एवं गतिशीलता में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है विविध कार्य। तो विविध कार्य में कौन कौन से हैं? उपयुक्त कार्यों के अतिरिक्त मुद्रा के कुछ और भी कार्य हैं जो निम्नलिखित हैं। शोधन क्षमता का सूचक। किसी फर्म या व्यक्ति के पास मुद्रा रूपी तरल संपत्ति उसकी शोधन क्षमता की सूची होती है। मुद्रा के अभाव में ऋणी अपने पास उनके साधन होते हुए भी ऋणों का भुगतान करने में असफल रहता है। नेक्स्ट है निर्णय का वाहक। मुद्रा के रूप में की गई बचत भविष्य में किसी भी उद्देश्य के लिए काम में लाई जा सकती है। अन्य शब्दों में मुद्रा के रूप में संचित क्रय शक्ति प्रत्येक व्यक्ति को यह विशेषाधिकार प्रदान करती है कि वह भविष्य में उसका अपनी इच्छानुसार उपयोग कर सकता है।
आइए हम लोग देखते हैं मुद्रा के लाभ या महत्व या गुण कौन कौन से हैं। प्राचीन अर्थशास्त्री तथा मार्क्सवादी विचारक मुद्रा के महत्वहीन वस्तु समझते थे। एडम स्मिथ ने यह भी कहा था कि मुद्रा उस पथ के समान है जो घास का तिनका भी उत्पन्न नहीं करता। तो देखिए, प्रोफेसर जेल के अनुसार सौंदर्य शक्तिमान है किंतु मुद्रा सर्वशक्तिमान है। सौंदर्य शक्तिमान है किंतु मुद्रा सर्वशक्तिमान है। प्रोफेसर क्राउथर के अनुसार जो महत्व यंत्र शास्त्र में पहिए का तथा विज्ञान में अग्नि का है तथा राजनीति में मत का है, वही स्थान मनुष्य के आर्थिक जीवन में मुद्रा के आविष्कार का है। वस्तु विनिमय से दो, वस्तु विनिमय के दोषों से मुक्ति, साख का आधार, पूंजी निर्माण में सहायक, श्रम विभाजन एवं विशिष्टीकरण, आर्थिक विकास एवं रोज़गार में सहायक, विकास की सूचक, पूंजी की गतिशीलता, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा, औद्योगिक प्रगति का आधार, आर्थिक दासता में से मुक्ति, सामाजिक कल्याण का सूचक। ये सब उसके क्या हैं? गुण हैं। मुद्रा अर्थ विज्ञान की धुरी है। यहाँ लिख लीजिए आप लोग, धुरी है। तो आधुनिक समय में मुद्रा अर्थ विज्ञान की धुरी है। विभिन्न आर्थिक क्रियाओं के संप्रदान में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रोफेसर पीगू के अनुसार अर्थशास्त्र में प्रत्येक प्रयत्न, घटना या वस्तु को नापने का एकमात्र मापदंड ही मुद्रा ही है। अर्थशास्त्र के सभी क्षेत्र उपभोग, उत्पादन, विनिमय, वितरण एवं राजस्व सभी मुद्रा क्रियाशीलता पर आधारित हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग मुद्रा के दोष। देखिए, वस्तुतः मुद्रा के अनेक गुण हैं, फिर भी यह मानव के लिए एक अमिश्रित वरदान नहीं है। मुद्रा के कारण अनेक बुराई एवं दृष्टि प्रवृत्ति जन्म ले, दुष्ट प्रवृत्ति जन्म ले रही हैं। विद्वानों ने इसके संबंध में अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। मुद्रा एक आवश्यक बुराई है। मुद्रा एक अच्छा सेवक किंतु बुरा स्वामी है। मुद्रा एक बहुमूल्य किंतु भयावह आविष्कार है। नेक्स्ट देखिए, मुद्रा जो मनुष्य मात्र के अनेक वरदानों का स्रोत है और नियंत्रित होने पर संकट एवं अस्वस्थ व्यवस्था का कारण बन जाती है। आर्थिक दोष, सामाजिक दोष, नैतिक दोष। तो आर्थिक दोष में देखिए कौन कौन से हैं। मुद्रा के कारण समाज में निम्नांकित बुराइयाँ एवं दोष का जन्म हुआ है जो निम्नलिखित हैं। आर्थिक शक्ति का संकेंद्रण, ऋणग्रस्तता में वृद्धि, व्यापारिक चक्रों को जन्म, मुद्रा के मूल्य में स्थिरता का अभाव, वर्ग संघर्ष का उदय। फिर देखिए सामाजिक उद्देश्य, सामाजिक दोष, प्रतिष्ठा का मापदंड, अधिकाधिक शोषण, शत्रुता। तो देखिए जैसा कहा जाता है कि एक सिक्का के दो पहलू होते हैं। यदि हम हम आप में कोई अच्छाई है तो कहीं ना कहीं हम लोगों में बुराई भी है। वैसे ही मुद्रा में निम्न बहुत ज़्यादा अच्छाई है, लेकिन उतना ही उसमें बुराई है। मुद्रा के उपयोग से निम्नलिखित बुराइयाँ आती हैं, जो आप लोगों के सामने हमने बताया। तो आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त। नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट वीक में हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के लिए, चैप्टर नंबर थर्ड के लिए। आज के लिए धन्यवाद।